I Pankaj Patra welcomes you in my YouTube channel. और आज वाले इस ऑनलाइन क्लास में, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन। आज की इंफॉर्मेशन उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनके पास स्किल सब्जेक्ट है। स्किल सब्जेक्ट यानी जो typography and computer application subject की स्टडी कर रहे हैं और उनको CBSE का एग्जाम देना है। CBSE के एग्जाम में किस तरह का प्रश्न पत्र आएगा, कैसे स्टडी करनी है, कितने प्रश्न होंगे, वन मार्क के कितने होंगे, टू मार्क्स वाले कितने होंगे, थ्री मार्क्स वाले कितने क्वेश्चन होंगे, फोर मार्क्स वाले कितने क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन किस तरह के होंगे, सैंपल प्रश्न आज आपको बताए जाएंगे। और सैंपल प्रश्न जो आज आपको बताए जाएंगे उस प्रश्न पत्र को आप यदि प्रैक्टिस कर लेते हैं बिना देखे आंसर लिखने, कितने प्रश्न आपको आते हैं। आज वाले वीडियो में मैं आपको प्रश्न तो बताऊंगा ही, साथ साथ मैं आपको उत्तर भी बताऊंगा। और प्रश्न उन स्टूडेंट्स के लिए होंगे जिनके पास English medium typography and computer application है, और साथ ही साथ उन स्टूडेंट्स के लिए भी जिनके पास हिंदी माध्यम है। और हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम वाले स्टूडेंट्स आज वाले वीडियो को ध्यान से देखें, एंड तक देखें। सभी प्रश्न हैं, सभी उत्तर हैं और सैंपल प्रश्न सैंपल उत्तर से आपका, आपकी जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छी होने वाली है। जिन स्टूडेंट्स को अक्सर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको एग्जाम से थोड़ा सा डर लगता है, पता नहीं कैसा पेपर आएगा, कितने प्रश्न आएंगे, कैसे तैयारी होगी, तो वो सभी आज का वीडियो अगर आप एंड तक देखते हैं वो सभी आपके अंदर के डर खत्म हो जाएगा। जैसे डर खत्म हो जाएगा तो आप अपने आप मोटिवेट हो जाएंगे, प्रेरित हो जाएंगे, बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे अगर आपने आज वाला वीडियो अच्छे से देख लिया, समझ लिया और इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर ली। तो शुरू करते हैं आज के जो सैंपल प्रश्न हैं और उनके सैंपल उत्तर। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है अगर आप चैनल पर नए हैं तो। आज के सैंपल प्रश्न typography and computer application for students class 12। Dear viewers, as you are watching on your screen, there is a typography and computer application subject code 817, skill subjects sample question paper for class 12, session 2022-23. The time is 3 hours and maximum marks are 60. Uh, the instruction for the students, uh, this question paper consists 24 questions in two section. पूरा क्वेश्चन पेपर दो सेक्शन में डिवाइड है, सेक्शन ए, सेक्शन बी।
और 24 क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आएंगे। Section A has objective type question means 1 marks के क्वेश्चन होंगे and section B subjective type question यानी विस्तृत आंसर आपको सेक्शन बी वाले प्रश्नों के देने हैं। Out of given 6 plus 18, 24 question है, 6 प्लस 18 और आपने जो है candidate has to answer 6 plus 11, total 17 questions के आपको आंसर देने हैं और टाइम मिलेगा आपको 3 घंटे। बहुत सफिशिएंट टाइम है अगर आपने थोड़ी सी भी मन लगाकर स्टडी की है और Sample_Paper देख रहे हैं तो इट मीन्स आप जो है अच्छे मार्क्स ला सकते हैं और आप स्टडी करना चाहते हैं, मार्क्स अच्छे लाना चाहते हैं। तो ये था क्वेश्चन पेपर का जो है प्रारूप, किस तरह से मतलब डिज़ाइन होगा। और अब आगे चलते हैं, प्रश्न किस तरह से आएंगे। पहला प्रश्न, जिसके पहले प्रश्न में 6 शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, आपने 4 क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और आपको मिलेगा 1 मार्क ईच क्वेश्चन का। तो पहला प्रश्न है व्यक्तित्व लक्षण, यानी what do you understand by the term personality trait. Personality trait क्या होता है, व्यक्तित्व लक्षण जिसे हम हिंदी में कहते हैं, इससे आप क्या समझते हैं। तो पहले प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। अब पर्सनैलिटी ट्रेट्स आर डिफाइंड, इसकी जो परिभाषा होगी as relatively lasting patterns of thoughts, feelings and behaviours that distinguish individuals from one another. यानी व्यक्तित्व लक्षण जो होते हैं विचारों, भावनाओं, व्यवहारों के अपेक्षाकृत स्थायी पैटर्न के रूप में परिभाषित किए जाते हैं और जो व्यक्तियों को एक दूसरे से अलग करते हैं। अगर आपको ये प्रश्न नहीं आता तो आपके पास जो है विकल्प है, 6 प्रश्न हैं, एक ही प्रश्न का उत्तर देना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप कोई भी 2 प्रश्न छोड़ सकते हैं। The second question is on your screen. आपसे पूछा गया है Rohit has got the personality disorder. Rohit को पर्सनैलिटी यानी व्यक्तित्व विकार है। दैट इज ए कंडीशन, इस तरह की जो सिचुएशन है marked by an over reliance on other people, इस तरह का विकार है। To meet one's emotional and physical needs. आपके सामने प्रश्न हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। Which disorder would be denoted by the doctor. Doctor इस तरह के विकार को किस तरह का विकार बताएंगे। तो आपको प्रश्न को ध्यान से समझना है और उत्तर देते समय जल्दबाजी नहीं करनी। 1 मार्क का प्रश्न है तो मैं इसका आंसर बता देता हूं आपको। यह जो है डिपेंडेंट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहा जाएगा, यानी आश्रित व्यक्तित्व विकार। आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर नोट करते रहें। और प्रश्नों के उत्तर के लिए मैं आपको एक लिंक दूंगा जिसमें आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे और यह लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3।
ए आगे ब्लैंक है, is a collection of cells, ये सेल्स का कलेक्शन होता है in the form of a grid making rectangle, और ये रेक्टेंगल बनाते हैं वर्क जो है नेटवर्क ऑफ लाइंस, लाइंस के नेटवर्क में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं और रेक्टेंगल बनाते हैं। तो ये क्या होता है ये पूछा गया है, आपने ब्लैंक में लिखना है answer. Worksheet, a worksheet is a collection of cell in the form of grid, एक ग्रिड के रूप में होते हैं और ये रेक्टेंगल यानी आयताकार एक दूसरे को काटते हैं। The answer is worksheet. Clear. Next question, question number 4 is on your screen. What is the shortcut key to open a presentation? Presentation को ओपन करने की शॉर्टकट की आपसे पूछी गई है। The answer is control plus O. Presentation आपने ओपन करने की शॉर्टकट की है। The next question is on your screen. Write any two personal barriers to entrepreneurship. Entrepreneur यानी उद्यमिता में कोई दो व्यक्तिगत बाधाएं कौन सी हो सकती हैं, ये आपसे पूछा गया है और आप अगर उत्तर देते हैं तो आपको मिलेंगे 1 मार्क। तो इसका उत्तर क्या हो सकता है? Two personal barriers to entrepreneurships are self doubt and finding a suitable team. तो आप ये दो बैरियर बता सकते हैं, self doubt and finding a suitable team, तो आपको मिलेगा 1 मार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले प्रश्न का 6th, what are entrepreneurial competencies? Entrepreneurial competency आपसे पूछी गई है, तो आपका उत्तर क्या होगा? उद्यमशीलता दक्षताएं क्या होती हैं? तो answer is entrepreneurial competencies are the skills necessary for an entrepreneur to venture into an enterprise. यानी कोई उद्यमी जब उद्यम में शुरुआत करता है तो जो स्किल्स ज़रूरी होते हैं वो एंटरप्रेन्योर कॉम्पिटेंसी कहलाते हैं। Organise and manage an enterprise ably and competently, अपने उद्यम को कुशलतापूर्वक और सक्षम रूप से व्यवस्थित करने और प्रबंधित करने के लिए आवश्यक जो कौशल होते हैं वो एंटरप्रेन्योर कॉम्पिटेंसी कहलाते हैं। They are also important to realise the goal for which the enterprise is establish, और ये उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं जिसके लिए उद्यम स्थापित किया गया है। तो ये उद्यमशील दक्षताएं कहलाती हैं। तो इसका उत्तर आपको पता लग गया और लिंक आपको मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरे प्रश्न में आपके लिए फिर चॉइस है। CBSE ने सेवन क्वेश्चन दिए हैं, आपको फाइव के ही आंसर देने हैं और आपको हर प्रश्न का एक अंक मिलेगा। अगर इस यहाँ भी आप कोई से दो प्रश्न छोड़ सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रश्न में किसी तरह का कोई डाउट है तो आप उसका उत्तर छोड़ दें और चॉइस वाला दूसरा प्रश्न ले सकते हैं। द सेकंड क्वेश्चन का पहला जो प्रश्न है उसमें write down the other name of the fully block style of type writing the letter. Letter type करने की फुल्ली ब्लॉक स्टाइल पद्धति का, इस शैली का कोई दूसरा नाम आप बताएं। तो फुल्ली ब्लॉक स्टाइल जो पैटर्न है, स्टाइल है, उसका दूसरा नाम है अमेरिकन स्टाइल। करेक्ट, आप आंसर नोट करते रहें और यदि आपको उत्तर पता है तो इस प्रश्न पत्र से आप अपनी योग्यता को चेक कर सकते हैं कि अभी तक आपकी प्रिपरेशन कहाँ तक हुई है। कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जिनके उत्तर आपको पहले से ही पता होंगे। द सेकंड क्वेश्चन का second part, write down the name of the official letter which is written in third person. एक ऑफिशियल यानी सरकारी पत्र है जो थर्ड पर्सन में लिखा जाता है, within the same organisation and generally use to be written to inform the employees. ये एम्प्लॉयज़ को इन्फॉर्म करने के लिए होता है about the grant of annual increment, यानी वार्षिक वेतन वृद्धि, कंफर्मेशन ऑफ सर्विस आदि के लिए जो थर्ड पर्सन में लेटर लिखा जाता है वो कौन सा पत्र होता है, आपसे सिर्फ यही पूछा गया है। तो इसका उत्तर है Memoradum. सेकंड जो है उसका उत्तर Memoradum आप दे सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तीन, which form of official letter is used for granting of leave. छुट्टी देने के लिए किस प्रकार के सरकारी पत्र का उपयोग किया जाता है? The answer is office order. Next second, दूसरे प्रश्न का चौथा भाग, the correspondence between two or more organisation stands for. दो या दो से ज़्यादा संगठनों के बीच में जो पत्राचार होता है उसे क्या कहा जाता है? आपके सामने चार विकल्प हैं, inter organisation, intra organisation, inner organisation, outer organisation. दो और दो से ज़्यादा संगठनों के बीच में जो पत्र होता है, तो इसका उत्तर है इंटर ऑर्गेनाइजेशन यानी अंतर संगठन। अब चलते हैं आगे, पांचवा प्रश्न, दूसरे प्रश्न का पांचवा पार्ट है, equal sign is used in manuscript for. Manuscript में ये इक्वल और बीच में ये हैश जो चिन्ह है ये किस लिए यूज होता है? तो इसका उत्तर होगा इक्वलाइज स्पेसिंग, यानी अंतराल बराबर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपको फिर से याद दिला दें, कोई भी प्रश्न अगर आपको थोड़ा सा कठिन लग रहा है, उत्तर देने में असुविधा हो रही है, तो आप कोई भी दो प्रश्न सेकंड वाले प्रश्न में छोड़ सकते हैं। Write down the manuscript sign for transpose of the letter. Letter यानी चिन्ह, अक्षरों को ट्रांसपोज करने के लिए कौन सा पांडुलिपि चिन्ह यूज होता है? तो मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला पांडुलिपि चिन्ह अक्षर ट्रांसपोज करने के लिए यूज होता है। आ, बाकी आपको सभी प्रश्नों के उत्तर का लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से भी उत्तर नोट कर सकते हैं। Next question, what is the manuscript sign to centralize the matter? Matter centralize करना है और उसका जो चिन्ह है वो आपको पता है, तो वो बताएं, उसका नाम आपने बताना है। तो मैं आपको बता देता हूँ सी टी आर, ये चिन्ह जो है सेंट्रलाइज मैटर के लिए यूज़ होता है। अब चलते हैं प्रश्न संख्या तीन। यहाँ भी आपको काफ़ी अच्छी CBSE ने चॉइस दी है। सेवन क्वेश्चन है, सिक्स के आंसर देने हैं, यानी एक प्रश्न की यहाँ फिर चॉइस है, आपको सिक्स मार्क्स के ये क्वेश्चन है। द पहला, पहला question, the first question is an Excel file is the combination of. जो एक्सेल फाइल होती है किस चीज़ का कॉम्बिनेशन है? Which collectively are called a workbook, जिसे वर्कबुक कहा जाता है। तो एक्सेल फाइल में किस चीज़ के कॉम्बिनेशन से वर्कबुक बनती है, आपसे ये प्रश्न पूछा गया है। तो इसका उत्तर है वर्कशीट्स को मिलाकर ही वर्कबुक बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड, तीसरे प्रश्न का दूसरा भाग, formula in M S Excel begins with sign. M S Excel में फार्मूला किस चिन्ह द्वारा स्टार्ट होता है? बहुत ही आसान प्रश्न है, आपको पता होगा। इसके लिए हम बराबर यानी इक्वल टू वाला साइन यूज करते हैं। नेक्स्ट, तीसरे प्रश्न का तीसरा part, in Excel which feature automatically adds the values. वो कौन सा फीचर है जिससे वैल्यू ऑटोमेटिक ऐड हो जाती है एक्सेल में? तो आपका उत्तर होगा ऑटो सम, स्वतः योग वाला फीचर जो है वो वैल्यू को ऐड कर देता है। नेक्स्ट, प्रश्न संख्या तीसरे का चौथा भाग, find out the operator symbol for not equal to. Not equal to के लिए आपने जो है ऑपरेटर बताना है। तो मेरे अनुमान के हिसाब से ये जो बी वाला आंसर है यह सही है। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट।
पांचवा भाग, तीसरे प्रश्न का पांचवा भाग ब्लैंक है शुरू में, is use to fill the automatically fill a series of numbers in spreadsheet. Spreadsheet में ऑटोमेटिकली फिल जो हो जाते हैं नंबर्स, वो उसका नाम बताना है आपने। तो इसका उत्तर है ऑटो फिल। ओके, स्वतः भरण, हिंदी में उसे स्वतः भरण कह सकते हैं और इंग्लिश में ऑटो फिल। अब तीसरे प्रश्न का छठा, the syntax of min function is, min function का सिंटेक्स लिखना है तो आप इसके उत्तर में लिख सकते हैं इक्वल टू से फार्मूला शुरू होता है, आगे मिन ब्रैकेट स्टार्ट नंबर, कोई भी number one comma number two dot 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 bracket close. तो इस तरह के इसका आंसर दे सकते हैं और मैंने आपको पहले ही बताया कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आंसर्स अच्छे से नोट कर सकते हैं। अब चलते हैं तीसरे प्रश्न का सातवां part, the extension of a power point is, power point का एक्सटेंशन क्या होगा? तो मैं आपको बता देता हूँ, पावर पॉइंट जो हम स्लाइड बनाते हैं उसको जब सेव करते हैं तो एक्सटेंशन आता है पी पी टी। ओके, तो ये उत्तर नोट कर लें। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न संख्या चार। यहाँ भी आपको CBSE की ओर से बहुत अच्छी चॉइस दी जा रही है। सिक्स क्वेश्चन है, फाइव के आंसर देने हैं। एक प्रश्न कोई भी आपको अगर कठिन लग रहा है तो आप उसका उत्तर ना दें। तो चौथे का पहला पार्ट जो है, the default view where one can write design, write and design presentation is also called. तो डिफ़ॉल्ट व्यू जहां कोई प्रेजेंटेशन लिख और डिज़ाइन कर सकते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर है नॉर्मल व्यू कहा जाता है। सामान्य दृश्य या नॉर्मल व्यू, हिंदी में सामान्य दृश्य कहते हैं, इंग्लिश में नॉर्मल व्यू। चौथे प्रश्न का दूसरा पार्ट है, शुरू में ब्लैंक है, view displays the presentation from the beginning with animation. वो कौन सा व्यू है जिसमें हम प्रेजेंटेशन एनिमेशन के रूप में देख सकते हैं? तो बहुत ही आसान उत्तर है, यानी स्लाइड शो। उत्तर आपका रहेगा स्लाइड शो व्यू में हम जो है एनिमेशन के रूप में जो है प्रेजेंटेशन को देख सकते हैं। तीसरा, which program is use to create a presentation, कौन सा प्रोग्राम जो है हम यूज़ करते हैं प्रेजेंटेशन तैयार करने में? आपके ऑप्शन है M S Word, power point, Excel, Access. तो मेरे हिसाब से जो उत्तर होगा ये बी वाला उत्तर पावर पॉइंट सही होगा। बहुत ही आसान प्रश्न पूछा है, इसी तरह के प्रश्न आपको फाइनल एग्जाम में आ सकते हैं। अब देखते हैं चौथे प्रश्न का चौथा part, if you are purchasing a mobile from Amazon dot com which type of e commerce it is called. अगर आप अमेजन से कोई मोबाइल मंगाते हैं तो ये किस तरह का जो ई कॉमर्स कहलाएगा? The answer is business to consumer या कस्टमर, व्यवसाय से उपभोक्ता या ग्राहक। अगर आप हिंदी में उत्तर देंगे तो इस तरह से। अब चलते हैं नेक्स्ट, छठा प्रश्न, गूगल, पांचवा प्रश्न, we use the services of blank है for searching the documents on internet. Internet पर कोई डॉक्यूमेंट सर्च करना है तो सर्विसेज किन सेवाओं का उपयोग करते हैं? तो आंसर आएगा search engine. Search engine internet पर दस्तावेज खोजने के लिए सर्च इंजन की सेवाओं का उपयोग करते हैं। Correct. Six question, Google search engine is based on Boolean operator. आपके पास चार ऑप्शन हैं, आपने ऑपरेटर बताना है। A and B or C not, D and and or. तो आपका आंसर होगा A. Google search engine is based on Boolean operator and, and पर आधारित होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट, पांचवा प्रश्न। पांचवें प्रश्न में फिर आपको CBSE की ओर से बहुत अच्छी चॉइस दी गई है। यहाँ छः प्रश्न हैं, छः पार्ट हैं पांचवें प्रश्न के, और आपको पांच के उत्तर देने हैं। कोई भी एक प्रश्न आप छोड़ सकते हैं। पहला प्रश्न बहुत ही आसान, write down the full form of U R L. U R L का पूरा नाम आपसे पूछा गया है। यू आर एल का पूरा नाम क्या होता है? आप इजीली बता सकते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये इसका नाम है। अब चलते हैं नेक्स्ट, डैश का उपयोग ऑपरेटर के स्थान पर भी किया जा सकता है। Dash can also be used in place of operator. किस ऑपरेटर के लिए आप डैश यूज कर सकते हैं? तो आंसर है नॉट ऑपरेटर. ऑपरेटर नहीं जहां यूज होता है, नॉट ऑपरेटर के लिए हम डैश का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट तीसरा प्रश्न, email is stored in the dash server. Email जो है, तीसरा प्रश्न ईमेल से संबंधित है, स्टोर्ड इन द सर्वर कहाँ स्टोर होती है? तो मेल सर्वर में स्टोर हो जाती है। तीसरे प्रश्न का उत्तर मेल है। नेक्स्ट चौथा, Gmail is dash product. Gmail जो है कौन सा प्रोडक्ट है? याहू का, गूगल का, माइक्रोसॉफ्ट है, अमेजॉन। तो बहुत ही आसान, आप इजीली आंसर दे सकते हैं बी वाला, Google product. Next question number five, the फिर blank of an email is the single line of text.
people see when they receive your email. ऐसी सिंगल लाइन कौन सी है जिसे व्यक्ति जो है देखते हैं जब ईमेल प्राप्त करते हैं, उस सिंगल लाइन का आपने नाम देना है। तो इसका जो आंसर है, the subject line of an email is the single line of text people see when they receive your email. तो सब्जेक्ट लाइन जो है ईमेल देखते समय लोग देखते हैं जब उनको प्राप्त होती है email. Next sixth question, your email box is full of mails and if you want to delete some mails which button is used for the same. अगर आपने कोई मेल डिलीट करनी है, फुल हो गई है आपकी मेल बॉक्स, तो कौन सा जो है बटन आप यूज़ करेंगे। The answer is trash, T R A S, trash यानी रद्दी जिसे कहते हैं, रद्दी वाला बटन यूज़ करेंगे। Next question number six, six प्रश्न के भी पार्ट हैं। यहाँ आपको सिक्स में सिक्स क्वेश्चन दिए हैं और आपने फाइव के ही आंसर देने हैं, आपको मिलेंगे five marks. The first six question का first part, the unwanted mails are automatically transferred in folder. जो अनवांटेड मेल होती है ऑटोमेटिक कहाँ चली जाती हैं? द आंसर इज स्पैम, यानी अवांछित मेल में चली जाती हैं, उसको स्पैम बोलते हैं। छठे प्रश्न का दूसरा, define the meaning of replicate in terms of virus. Virus के संदर्भ में प्रतिकृति का अर्थ बताइए। तो प्रतिकृति का अर्थ जो है दूसरे प्रश्न यानी रेप्लिकेट का मीनिंग है डुप्लीकेट या रिपीट कहा जा सकता है। तो वन मार्क का प्रश्न है, आपने शॉर्ट में ही आंसर देना है। तीसरा, which virus infects the boot record of hard disk. Hard disk के बूट रिकॉर्ड को कौन सा वायरस प्रभावित करता है? The answer is boot sector virus. Next, फिर आपको याद दिला दूं कि अगर आपने इसी तरह के और वीडियोस सब्जेक्ट से रिलेटेड देखने हैं तो आप इसी चैनल पर बहुत सारे वीडियोस हैं typography एंड कंप्यूटर एप्लीकेशन आप देख सकते हैं। और इन्हीं प्रश्नों के उत्तर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से आप देख सकते हैं। The next question, the biological virus is also called. Biological virus को दूसरा नाम आपने बताना है क्या होता है। आपके सामने फिर ये तीन ऑप्शन है, तीन ऑप्शन में से बायोलॉजिकल वायरस को दूसरा नाम है उत्तर बी, ह्यूमन वायरस भी कहते हैं, मानव वायरस। ओके, अब चलते हैं पांचवा प्रश्न, छठे प्रश्न का पांचवा part, name the independent program which replicates so much and consume the resource of the computer and makes it slow. आपके कंप्यूटर को स्लो बनाता है और रेप्लिकेट जो प्रोग्राम होता है उसका नाम बताना है। तो उसका नाम है worm, W O R M, worm, कीड़ा जिसे कहते हैं हिंदी में। Next question number six, Trojan horse can illegally attack on getting the login details of the users. Trojan horse जो है उपयोगकर्ता के लॉगिन विवरण प्राप्त करने पर ट्रोजन हॉर्स अवैध रूप से हमला कर सकता है। तो आंसर है कहाँ हमला करता है? आंकड़े यानी डेटा, डेटा पर हमला करता है। इस तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में आ सकते हैं। अब चलते हैं सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जिनके आपको विस्तृत उत्तर देने होंगे। तो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के आंसर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। मैं आपको प्रश्न बता देता हूँ। यहाँ आपको फिर चॉइस है, CBSE की ओर से एक बार फिर से चॉइस है। आपने ये जो टू मार्क्स वाले क्वेश्चन हैं और फाइव क्वेश्चन हैं, थ्री के आंसर देने हैं, टू मार्क्स हैं, थ्री इंटू टू यानी सिक्स मार्क्स आपको मिलेंगे। और सेवन्थ प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया, there are many ways by which an entrepreneur, employability skill से रिलेटेड है, there are many ways by which an entrepreneur deals with stress. तनाव से उद्यमी कैसे निपटता है, बहुत सारे तरीके हैं। Mention any two ways of stress management, stress को कम करने के कोई दो तरीके बताने हैं, तो आप आंसर दे सकते हैं taking a walk in nature, practising deep breathing exercise, such type of other जो है एग्जाम्पल आपको इन प्रश्नों के उत्तर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब चलते हैं next question number eight, differentiate between the internal motivation and external motivation में अंतर बताना है, आंतरिक प्रेरणा और बाह्य प्रेरणा के बीच में अंतर। Question number nine, write down the steps for entering a text box in the slide. Slide में टेक्स्ट बॉक्स कैसे एंटर किया जाता है, इसका उत्तर आप फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, क्योंकि ये विस्तृत आंसर है तो इसको एक्सप्लेन कर पाना इजी नहीं है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां से आप आंसर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर Ten, mention any two key qualities of a successful entrepreneur. एक सफल उद्यमी के दो गुण बताने हैं। बहुत ही आसान प्रश्न है, अगर आपने थोड़ी भी चैप्टर को ध्यान से स्टडी किया है तो आप लिख सकते हैं। इलेवन प्रश्न, question number eleven, briefly write about environmental barriers faced by entrepreneurs. चार एनवायरमेंटल बैरियर्स बताने हैं जो एक उद्यमी को सामना करना होता है। टू मार्क्स मिलेंगे अगर आप इन प्रश्नों का उत्तर देते हैं। आगे फिर टू मार्क्स के क्वेश्चन है। पहले वाले प्रश्न एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के थे, ये भी टू मार्क्स के हैं और फाइव क्वेश्चन हैं, थ्री के आंसर देने हैं, सिक्स मार्क्स के हैं। Question number twelve, define the any two features of indented style letter, यानी इंडेंटेड स्टाइल लेटर की दो विशेषताएं बतानी है। Question number thirteen, define the meaning of manuscript, manuscript का मीनिंग यानी परिभाषा देनी है। और next question number fourteen, total twenty four question आएंगे, वन मार्क्स के, टू मार्क्स के, थ्री मार्क्स के, फोर मार्क्स के। तो फोर्टीन में आपसे टू मार्क्स का क्वेश्चन है, differentiate between a workbook and worksheet. Workbook और वर्कशीट में अंतर बताना है, आपको मिलेंगे टू मार्क्स। यदि आप किसी भी प्रश्न में उत्तर देने में असुविधा महसूस कर रहे हैं तो आप उसे छोड़ सकते हैं, क्योंकि CBSE ने आपको यहाँ चॉइस दी है। Explain the steps to create a PowerPoint presentation. PowerPoint presentation कैसे तैयार होती है उसके स्टेप्स बताने हैं। Sixteen, define the web browser. Web browser की डेफिनेशन क्या होगी, आप टू मार्क्स का प्रश्न है। और यहाँ आपको ये भी बताया गया कि कितने वर्ड्स में आपको आंसर देना है, तो ये भी ध्यान रखना है। Next, answer any two out of the given three question. तीन प्रश्नों में से दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, फिर आपको चॉइस दी है और यहाँ ये प्रश्न तीन मार्क्स के हैं, यानी आपने दो क्वेश्चन के उत्तर दिए, आपको मिलेंगे six marks. The seventeen question, explain the two methods to resize the row and columns. Columns और रो, यानी एक्सेल में कॉलम और रो को रीसाइज करने की आपको दो विधियां बतानी है। Eighteen, write the steps for adding an image from clip art. Clip art से आपको इमेज ऐड करनी है पावर पॉइंट में, तो वो स्टेप्स बताने हैं, वो कौन कौन से चरण होते हैं। Nineteen question, write down the different step for replying an email. Email का उत्तर कैसे देते हैं, जवाब देने के विभिन्न चरण आपने बताने हैं। तो थ्री मार्क्स के टू क्वेश्चन आपने करने हैं, वन क्वेश्चन की आपको फिर चॉइस है। CBSE बहुत अच्छी चॉइस दे रही है। Answer any three out of the given five question. पांच प्रश्नों में से तीन के उत्तर, फिर बहुत अच्छी चॉइस। दो प्रश्नों की आपके पास चॉइस है, लेकिन यहाँ प्रश्न है फोर मार्क का। आपने ध्यान देना है, फोर मार्क के प्रश्न का उत्तर फिफ्टी टू एटी वर्ड्स में ही देना है। Twenty, question number twenty, define the features of the office order. Office order एक लेटर का स्टाइल है, तो इसके फीचर विशेषताएं बतानी है। Question number twenty one, explain the basic properties of a formula in Excel. Excel में जो सूत्र होते हैं उसके मूल गुण को बताना है। आपको मिलेंगे फोर मार्क्स अगर आप इन प्रश्नों के उत्तर देते हैं। ये फोर फोर मार्क्स के क्वेश्चन हैं आपके सामने और इसके उत्तर, डिटेल्ड उत्तर आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। Next question number twenty two, explain the different steps of slide show option. Slide show option के जो चरण बताने हैं, विभिन्न चरण क्या होते हैं। Question number twenty three, discuss in detail about any two popular search engine. Search engine के बारे में, किन्हीं दो सर्च इंजन के बारे में आपने विस्तार से चर्चा करनी है। और आखिरी प्रश्न, यहाँ आपने सभी प्रश्नों के उत्तर नहीं देने, तीन ही प्रश्नों के उत्तर देने हैं फोर मार्क वाले। Explain at least five effects of computer virus. Computer virus के क्या प्रभाव होता है कंप्यूटर पर, वो आपने बताने हैं। तो ये था आज का video typography and computer application. बहुत अच्छी चॉइस, तीन घंटे में आप इजीली प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं अगर आपने सैंपल प्रश्न के उत्तर लिखने का अभ्यास कर लिया है। और इससे पहले आपने प्री बोर्ड का एग्जाम भी दिया होगा, तो आप प्री बोर्ड और सैंपल प्रश्न पत्र के प्रश्नों का अभ्यास कर लें, आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। बेस्ट ऑफ लक। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट दें। Thank you for watching.